नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और आज है डेट सेवन अप्रैल 2022। आज के दिन एक न्यूज़ आई है, एक आर्टिकल आया है मनी कंट्रोल के ऊपर कि sugar stocks turn sweeter worst drive the rally. तो वो क्या कारण है जिसकी वजह से शुगर स्टॉक में अभी भी तेज़ी देखने के लिए मिल रही है और डेफिनेटली इसके बाद भी आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट शुगर स्टॉक्स में देखने के लिए मिलेगा। पहले कवर करते हैं पूरा आर्टिकल, फिर करते हैं चीज़ों को discuss. The sugar stocks played a sweetener on an otherwise bitter day on the stock exchange on April six, यानी कि कल के दिन जब स्टॉक मार्केट में गिरावट थी तो शुगर स्टॉक्स में तेज़ी देखने के लिए मिली। When the Indian indicator decline close to one percent amid weak global cue and profit taking by the trader. तो ट्रेडर ने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की थी, उसके बावजूद भी शुगर स्टॉक्स में हमें पाँच से पंद्रह परसेंट की तेज़ी भी देखने के लिए मिली। इसके लिए जो मेन रीजंस थे उन्हीं के ऊपर बात करेंगे। उससे पहले थोड़ी सी नज़र डालते हैं जो कंपनीज हैं उनके ऊपर। तो बलराम चीनी, श्री रेणुका शुगर चीनी, इन सभी ने आपको एक परसेंट, आठ परसेंट, तीन परसेंट, छः परसेंट के रिटर्न दिए हैं। आप यहाँ चाहे तो स्क्रीनशॉट मार के देख सकते हैं कि कौन कौन सी कंपनीज है, उन्होंने पिछले दिन कितने कितने रिटर्न दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं तो major stock like Dwarikesh sugar, Dalmia Bharat sugar and industry, Shree Renuka sugar, Mawana sugar rallied five to ten percent on the B S E stock market. तो यहाँ पर देखिए कि बी एस ई में इन सभी स्टॉक्स में आपको पाँच से दस परसेंट की तेज़ी देखने के लिए मिली। तो रीज़न क्या है जो ये शुगर स्टॉक्स में तेज़ी थी? A sharp rally in sugar stocks was also seen in the financial year twenty two when eight stock out of ten sugar companies generated three digit return. तो यहाँ पर कुछ ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने पिछले इस साल 2022 में आपको तीन डिजिट यानी कि हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न निकाल के दिए हैं। तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। यहाँ पर कंपनीज के बारे में थोड़ा सा बताया हुआ है। अब बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर कि जो मेन रीज़न क्या है जो यहाँ पर तेज़ी आ रही है। इंडिया शुगर एक्सपोर्ट में touch record 8.5 million ton in the ongoing 2021 and 2022 market year and September, according to a report from ISMA, India Sugar Mill Manufacturing Association. तो ये जो इंडिया मिल शुगर एसोसिएशन है ये सभी चीज़ों को रेगुलेट करती हैं। तो इनका कहना है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आपको देखने के लिए मिलेगी। The report also state that the production of sugar in India reached close to 31 million ton till March 2022 of the ongoing market this year, this will 11%। तो जो पिछले साल जो प्रोडक्शन हुई थी उसके मुकाबले इस साल जो प्रोडक्शन है वो 11% इंक्रीज़ होने वाली है। यानी कि इस साल 31 मिलियन टन इंक्रीज़ हुई है, जो कि पिछले क्वार्टर में 27.9 यानी कि तकरीबन तकरीबन 28 मिलियन टन थी, जो कि इस बार इकतीस मिलियन टन पहुंच गई है। ऐसे में स्टॉक शुगर स्टॉक्स में तेज़ी आनी बनती ही थी। The other factor that can benefit the Indian sugar industry is the shortfall in global sugar production. तो यहाँ पर देखिए एक बड़ा ही मेन रीज़न है कि शुगर की वाइट शुगर की बात करें तो ग्लोबल मार्केट में गिरावट हो रही है, इंडिया की प्रोडक्शन इंक्रीज हो रही है, तो डेफिनेटली इंडिया एक्सपोर्ट करेगा। तभी इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो भी 413 बिलियन तक पहुँच चुका है इस ईयर। डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है पिछले साल के मुकाबले। ऐसे में इंडिया शुगर मिल्स के पास काफ़ी ज़्यादा ये प्रॉफिट है कि वो ज़्यादा पैसा कमा सके। ऐसे में और एक और चीज़ है कि अगर इंडिया की शुगर मिल्स इत वाइट शुगर से हटके इथेनॉल पे भी काम करती हैं तो उनके पास जो पेमेंट बैक आएगी वो काफ़ी ज़्यादा जल्दी आ जाएगी शुगर वाइट शुगर के मुकाबले, क्योंकि उसे सेल आउट करने से पहले अराउंड अराउंड एक साल के लिए स्टोर करना पड़ता है। लेकिन इथेनॉल में ये केस भी अलग है। तो ऐसे में शुगर स्टॉक्स में अभी भी काफ़ी ज़्यादा रैली आनी बाकी है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे शुगर स्टॉक्स हैं, उन्हें आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा।
इसके बावजूद अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस दें, आपकी हेल्प करें। अभी के लिए दोस्तों इतना ही।